आज हम सुनेंगे रामभर्त शबरी की कहानी शबरी एक आदिवासी भील पुत्री थी देखने में बहुत ही साधारण पर हिर्दय से बहुत कोमल बेजुबान पशू पक्षियों के प्रती उसके हिर्दय में परम करुणा और प्रेम के भाव कूट-कूट कर भरे हुए थे जब वह विवहा के योग्य हुई तो उसके पिता ने उसका बिवान निश्चित कर दिया आदिवासियों के एक प्रता थी कि किसी भी शुप कारे से पहले भी पशू की बली देते थे इस प्रता के लिए उनके पिता विवहा से एक दिन पहले सौ भेड बकरियां ले आये शबले ने पिताजी से पूछा पिताजी इतनी सारी भेडबक्रियां क्यों लाए हो तो पिता ने कहा पुत्री कल सुभह से तुम्हारे विभाकार्य और विदियों को प्रारंब करने से पहले इन सभी भेडबक्रियों की बली कुल देवी को प्रसंद करने के लिए दे जाएगी ताकि विभा में किसी प्रकार का कोई वेगन ना आए और सभी कार्य सरलता पूर्वक पूर्ण हो ऐसा कहकर पिता वहां से चले गए प्रथा के बारे में सुनकर शबरी का मन द्रवित हो उठा वह बहुत दुखी हुई उस रात शबरी को नेंद भी नहीं आई और वह पूरी रात उन भेड़ बक्रियों के पास ही बैठी रही उसके मन में एक ही बात रहे रहे कर उठ रही थी कि कैसे वो इन बे जुबान पश्वों को बचा पाए तब ही अचानक शबरी के मन में एक खयाल आता है कि यदि वह सुबह होने से पहले भाग कर जंगल की ओर चली जाए तो इन जानवरों की चान पच सकती है शबरी ये बात भी भली बाते जानती थी कि यदि वह इस घर से एक बार चली जाएगी तो उसके बाद वह घर वापिस कभी नहीं आपाएगी परंतो उसका चित किसी भी प्रकार उन बे जुबानों को अपने वज़े से बली चड़ते हुए देखने के लिए तैयार नहीं था सो उसने खुद से पहले उन जानवरों के विशे में सोचा और उसी पल शबरी घर से निकल कर एक घने जंगल की ओर चल दी अकेले शबरी इस प्रकार घने जंगलों में भटक रही थी तब शबरी ने शिक्षा प्राप्त करने की सोच कर कई रिशी मुनियों के आश्रम में दस्तक दी परंदु एक छोटी जाती की होने के कारण सभी ने उसे दुद्कार कर निकाल दिया कोई भी रिशी मुनियों उसे शिक्षा और घ्यान देने के लिए राजी नहीं हुआ इसी प्रकार भिटकते हुए शबरी मतंग रिशी के आश्रम में पहुँची और उस ने अपनी शिक्षा प्राप्ति की इच्छा प्रकट की मतंग रिशी ने पूर्ण प्रसन्नता के साथ शबरी को अपने गुरुकुल में स्थान दे दिया इसके लिए मतंग रिशी को अन्य कई रिशी मुनियों के कोप का और बिविन प्रकार की तरहे तरहे की बाते सुनने का तिरसकार भी सेना पड़ा उधर शबरी ने बहुत ही जल्द आश्रम और गुरुकुल के नियम, कर्म और आच्रनों को बहुत ही आसाने से अपना लिया और दिन रात अपने गुरु की सेवा में लग गई शबरी शिक्षा प्राप्ती के साथ साथ आश्रम की सफाई, गौशाला की देखरेख, गवू का धिहान रखना और अन्य गुरुकुल वासियों के लिए भोजन बनाने जैसे कार्रे भी पून हर्ष और भाव के साथ करती थी इसी प्रकार कई वर्ष पीत गए मतंग रिशी भी शबरी के आच्षर, वहवार और गुरु भक्ती से बहुत प्रसन्न थे मतंग रिशी अब बूड़े हो चुके थे, उनका शरीर भी दुर्बल हो चुका था तभी एक दिन उन्होंने शबरी को अपने पास बुलाया और कहा, पुत्री मेरा शरीर अब दुर्बल हो गया है, अब मैं अपना शरीर छोड़ कर परम पिता में लीन होने की इच्छा से समाधी लेना चाहता हूं परन्तु उससे पहले मैं तुम्हें एक आशिरवार देना चाहता हूं, बताओ तुम्हें क्या चाहिए? तब शबरी आँखों में आशु भर कर कहने लगे, हे गुरुवर, आप ही मेरे पिता हैं, आप मुझे अपने साथ ही ले चलें, तब रिशी मतंग बोले, नहीं पुत्री, मेरे बाद तुम्हें इस आश्रम का ध्यान रखना होगा, तुम्हारी इश्वर भक्ती और कर्तव्य परायनता, करुणा भाव का तुम्हें उचितलाभ मिलेगा, और उसी के फलस्वरूप एक दिन तुम्हें उस परंपिता का दर्शन होगा, स्वेम राम जी तुमसे मिलने आएंगे, और तुम्हारा उद्दार करेंगे, और तुम्हें मोक्ष की प्राप्ती होगी, इतना कहकर मतंग रिशी अपनी देहे को समाधिगत कर लेते हैं, उसी दिन से शब्री ने श्री राम के इंतजार की लो अपने हिर्दय में जला ली, वहनित्य प बाग से इखटा करती और श्री राम का इंतजार करती, उसे रामची के आने की कोई निश्चित्तिती पता नहीं थी, परन्तु अपने गुरुवर की बात पर पून विश्वाश था, कि एक ना एक दिन उसके राम जरूर आएंगे, एक दिन शब्री आश्रम के पास एक तो उसे अचूत कहकर उस पर एक पत्थर फेक कर मारा, जिससे शब्री का हाथ जखमे हो गया, और रक्त की एक बूंद उस नदी के जल में जा गिरी, जिससे उस तलाब का सारा जल लाल रंग का रक्त सा हो गया, शब्री वहां से रोती हुई, राम को याद करती हुई, अप बहुत से प्रियास किये, कई पवित्र नदियों जैसे गंगा और यहुना आदी का जल भी उस तलाब में मिलाया, परंतु फिर भी तलाब के पानी का रंग लाल ही रहा, कुछ वर्शों बाद जब श्री राम सीता माता की खोच करते हुए उस तलाब के पास आए, तो वहां चर्णों से इस तलाब के रक्त को छूदें, ताकि वह फिर से जल बन जाए, और हमारी पीने के पानी की समस्या का समाधान हो जाए, उनके आगरे पर राम जी ने उस तलाब में अपने चर्णों को रखा, परंतु उसका कोई ब्रभाव नहीं पड़ा, जल पहले जैसा सुर संपून कथा सुनाएं, कि कैसे इसका जल रक्त में परिवर्तित हो गया, तब रिशी उन्हें शबरी और तलाब की पून कथा बताते हुए कहते हैं, कि हे प्रभू, यह जल उसे शूद्र शबरी के कारण एपवित्र हो गया है, तब भगवान बहुत दुखी हो कर कहते हैं कि हे रिशीवर, यह रक्त उस शबरी का नहीं, बलकि मेरे हिर्दय का है, जिसे तुमने अपने वच्चनों से दुखाया है, और घायल किया है, और भगवान राम बिशी से आगरे करते हैं, कि किरपा करके आप माता शबरी को यहां बुलाएं, मुझे उनसे मिलना है, तब ह शबरी को वहां पर बुलाया गया, बुलाने के लिए लोगों ने बताया कि राम जी आए हैं, तो राम नाम सुनते ही शबरी मेरे प्रभु आ गए, मेरे राम आ गए, ऐसा कहते हुए वह दोड़ी चली आती है, शबरी के दोड़ कर आने से उसके पैरों की धूल उड़कर तलाब में चली जाती है, और तलाब का रक्त फिर से जल में परिवर्तित हो जाता है, और राम जी रिशी से कहते हैं, देखिए गुरुवर्ट, आपके कहने के अनुसार मैंने सब किया, परंतु उसका कोई लाब नहीं हुआ, और यह रक्त शबरी माता के पैरों की धूल ल और अपने साथ अपने आश्रम में आने का आग्रह करती है, शबरी ने उस दिन भी अपना आश्रम फूलों से सजा रखा था, और बाग से चक चक कर सबसे मीठे और रस्तार बेर अपने प्रभुराम के लिए लाई थी, शबरी पूरे उत्साहा और आनंद से प्रभुराम क स्वागत करती है, और उन्हें मीठे मीठे बेर खिलाती है, प्रभुराम भी बड़े प्रेम से उन्हें खाते हैं, और लक्षमन जी से भी बेर खाने को कहते हैं, तब लक्षमन जी कहते हैं, भाईया ये बेर छूटे हैं, आप भी इने ना खाएं, तब श्री राम कहते हैं लक्ष्मन ये बेर छूटे नहीं बलकि सबसे मीठे हैं क्यूंकि ये प्रेम और भाव से भरे हुए हैं और भगवान राम और भियदिक प्रेम से उन बेरों का आनंद लेते हैं मतंग रिशी का कथन सत्ते होता है और देवी शबरी को मूख्ष की प्राप्ती होती है और राम शबरी के राम बन जाते हैं इसी प्रकार की अन्यवरत एवं पौरानिक कथा कहानियों के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब और शेयर करें ताकि आप भी दोसरों तक इन्हें पहुचा कर तर्म लाब प्राप्त कर सकें